ईवीएस या पर्यावरण अध्ययन की ऑनलाइन स्टडी में आप सबका हार्दिक स्वागत है। ईवीएस या पर्यावरण अध्ययन की वीडियोस बाइलिंगुअल रहेंगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। आपने इस सेशन या सत्र में अभी तक रेमेडियल टीचिंग से पिछली क्लास की मटेरियल या सामग्री का रिवीजन किया। इस वीडियो में फिफ्थ क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग अराउंड या पर्यावरण अध्ययन की पांचवी क्लास की किताब आसपास के पहले चैप्टर सुपर सेंसेस या कैसे पहचाना चींटी ने दोस्त को के माध्यम से सेंसेस जैसे सूंघना, चखना, देखना आदि की जानकारी देने जा रहा हूँ। तो आप तैयार हैं? चलो शुरू करें। आप फिफ्थ क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग अराउंड या आसपास का पेज नंबर वन ओपन करें या फिर इस पेज को आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हो। Has this ever happen to you? क्या तुम्हारे साथ कभी ऐसा हुआ है? You were eating in the playground, an eagle flew down and took away your roti. तुम स्कूल के मैदान में बैठे खाना खा रहे हो और चील आकर फुर्ती से तुम्हारी रोटी ले गई। तो आप अपनी स्क्रीन पर इस चित्र को ध्यान से देखें। बच्चे प्लेग्राउंड में खाना खाने बैठे हैं और एक चील आई और उनका खाना ले गई। As you walked softly past a sleeping dog, its ear shoot up at once. तुम एक सोए हुए कुत्ते के पास से गुजरे और झट से उसके कान खड़े हो गए। You dropped something sweet on the ground and within minutes many ants collected around it. खाते समय तुमसे कुछ मीठा जमीन पर गिर गया और कुछ ही पल में वहाँ चींटियों का झुंड इकट्ठा हो गया। Why does it happen? Think and tell. क्यों होता है ऐसा, सोचकर बताओ। तो क्या आप बता सकते हो? अगर नहीं तो चलो जानते हैं। Animals also have different senses. They can see, hear, taste, smell and feel. जानवरों में भी देखने, सुनने, सूंघने और महसूस करने की शक्ति होती है। Some animals can see their prey from far away.
कोई जानवर मीलों दूर से शिकार को देख सकता है। Some can hear even the faintest sound. कोई हल्की से हल्की आहट को भी सुन लेता है। Some animals can find their friends by their smell. कोई जानवर अपने साथी को सूंघकर ढूंढ लेता है। The animal world is full of examples of amazing senses. जानवरों की दुनिया अति विस्मयकारी सेंसेस के उदाहरणों से भरी पड़ी है। तो अब आपको समझ आ गया होगा कि पास से गुजरने पर कुत्ते के कान झट से क्यों खड़े हो जाते हैं और ज़मीन पर मीठा गिरने से एकदम चींटियों का झुंड क्यों इकट्ठा हो जाता है। उनकी सेंसेस के कारण, देखने, सुनने, सूंघने और महसूस करने की शक्ति के कारण। How did the ant recognise a friend? कैसे पहचाना चींटी ने साथी को? An ant was going along on the ground. एक चींटी अपने रास्ते चली जा रही थी। It saw a group of ants coming from the other side. The first ant quickly came back to its hole. अचानक अपने सामने दूसरी टोली की चींटियों को देखकर वो झट से अपने बिल की तरफ वापस दौड़ी आई। The ant guarding the hole recognise it and let it in. Bill के बाहर पहरा दे रही चींटी ने उसे पहचान लिया और बिल में घुसने दिया। Think and tell. सोचो और बताओ। How did the ant know that the other ants were not from its group? इस चींटी को कैसे पता चला कि सामने वाली चींटियां दूसरी टोली की हैं? आंट्स या चींटियों में स्मेल से पहचानने की शक्ति होती है, तो उस चींटी ने स्मेल की हेल्प से जाना कि चींटियां दूसरे ग्रुप की हैं। How did the guard ant recognise this ant? पहरेदार चींटी ने इस चींटी को कैसे पहचाना? तो जो गार्ड आंट थी या पहरेदार चींटी थी उसने स्पेशल स्मेल या विशेष गंध से उस चींटी को पहचाना। Try this and write. करके देखो और लिखो। Drop some sugar, jaggery or anything sweet on the ground.
Wait until the ants come there. चीनी के कुछ दाने, गुड़ या कोई मीठी चीज़ ज़मीन पर रखो। अब इंतज़ार करो चींटियों के आने का। How long did it take for the ants to come? चींटी कितनी देर में आई? आपको इस ऑब्जर्वेशन को अपनी नोटबुक या कॉपी पर नोट करना है। Did one ant come first or a group of ants came together? क्या सबसे पहले एक चींटी आई या सारा झुंड इकट्ठा आया? आप इसे ऑब्जर्व करें। आप देखेंगे कि एक चींटी आने के बाद धीरे धीरे बाकी चींटियाँ आ जाती हैं। What did the ants do with the food? चींटियाँ खाने की चीज़ का क्या करती हैं? आपने देखा है कि चींटियाँ ज़्यादातर अपने भोजन को अपने साथ ले जाती हैं। Where do they go from there? वे उस जगह से कहाँ जाती हैं? वे वहाँ से अपने बिल या होल में जाती हैं। Do they move in a line? क्या वे एक दूसरे के पीछे कतार में चलती हैं? हाँ, वे एक दूसरे के पीछे कतार या लाइन में चलती हैं। Now carefully without harming the ants block their path for a while with a pencil. अब ध्यान से बिना किसी चींटी को नुकसान पहुंचाए उस कतार या लाइन के बीच में पेंसिल से कुछ देर चींटियों का रास्ता रोको। आप इस काम को बड़े ध्यान से करेंगे, किसी चींटी को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। Now observe how do the ants move. अब देखो चींटियां कैसे चलती हैं। आप ये करके देखना, आप देखेंगे चींटियां उस पेंसिल पर चढ़कर अपना रास्ता बना लेंगी। Many years ago a scientist did many experiments like this. बहुत साल पहले एक वैज्ञानिक ने इसी तरह के कई प्रयोग किए थे। He found out that as the ants move they leave a smell on the ground. वे इस नतीजे पर पहुंचे कि चींटियां चलते समय जमीन पर कुछ ऐसा छोड़ती हैं। The other ants follow the smell to find the way, जिसे सूंघकर पीछे आने वाली चींटियों को रास्ता मिल जाता है। तो आपने जाना कि चींटियां स्मेल या गंध को सूंघ कर एक दूसरे के पीछे लाइन में चलती हैं। Now can you guess why the ants behaved like that when you block their path? क्या आप बता सकते हो जब तुमने पेंसिल से या फिर किसी और चीज़ से चींटियों का रास्ता रोका तब उनके ऐसे व्यवहार का क्या कारण था? तो आप जरा सोचें कि चींटियाँ पेंसिल पर क्यों चढ़ गईं जब आपने पेंसिल से उनका रास्ता रोका? क्योंकि आगे चलने वाली चींटियों की स्मेल या गंध को सूंघकर वो उनके पीछे चलने का प्रयास कर रही थी। Some male insects can recognise their females by their smell. कुछ नर कीड़े मकोड़े अपनी मादा कीड़े की गंध से उसकी पहचान कर लेते हैं। तो आपने इस वीडियो में जाना कि जानवरों में भी देखने, सुनने, सूंघने और महसूस करने की शक्ति होती है। चींटियां सूंघने की शक्ति का प्रयोग करके एक लाइन बनाकर चलती हैं। इस वीडियो में इतना ही। आगे की जानकारी पार्ट टू में आपको दी जाएगी। Have a nice day.